So, Welcome to Motor Reviews, आज बात करेंगे KTM की तरफ से आने वाली इनकी All New Upcoming Duke 125 Version 3.0 के Launch Updates Recently, KTM ने Updated Duke 125 को Launch करा है इंडिया में, जिसमें काफी New Changes भी करे गए है बट इसके Price को काफी ज़्यादा Increase कर दिया गया है KTM की तरफ से KTM Duke 125 का Cost है आज की डेट में 1,71,000 जो की एक शोरूम प्राइज है और ओन रोड ये बाइक आपको Cost करता है 2,00,000 रूपीज तक वैसे Overall Duke 125 काफी शांदार Motorcycle है बट प्राइज के Comparison में Features बिलकुल भी Justified नहीं है 2,00,000 में इस Spike में आपको Simple Halogen Headlight मिलती है इस Spike में आपको Small Size Meter Console मिलता है जो की विट टाइम काफी outdated हो चुका है यही सेम KTM Duke 125 को योरोप में सेल किया जा रहा है विद LED Headlight and TFT Color Display Indian Duke 125 टोटली इंस्पाइड है Duke 200 से and European Duke 125 टोटली इंस्पाइड है Duke 390 से KTM Premium Motorcycle ब्रैंड है इन्हें KTM की टोटल लाइनप में Premium Features भी ओफर करने चाहिए अब कमिंग Duke 125 वर्जन 3.0 में आपको क्या कुछ न्यू चेंजिस देखने को मिलेंगे and इस Spike का इंडिया में लॉंच कब होगा डेली अपडेट के लिए आप चैनल को जरू सब्सक्राइब करें and आप मुझे Instagram पे भी DM कर सकते अगर आपके कोई भी questions है बाइक के related तो चलिए आज कर व्यू हम स्टार्ट करते हैं New Duke 125 में आपको क्या कुछ न्यू चेंजिस देखने को मिलेंगे Duke 125 वर्जन 2.0 में आपको हॉलेजन हेडलाइट मिलती है with LED DRLs and Duke 125 वर्जन 3.0 में आपको फुली LED हेडलाइट मिल जाएगी with LED DRLs existing Duke 125 में आपको small size digital meter console को offer किया जाता है but new Duke 125 में आपको square size digital meter console मिलेगा and this bike में आपको latest colors and graphic भी मिल जाएगे अगर हम इस bike के features की बात करेंगे इसमें आपको single channel ABS मिल जाएगा and this bike में आपको engine cooling technology liquid cool मिलने वाली है and this में आपको same bigger size fuel tank भी मिल जाएगा and this bike में आपको LED indicators के साथ LED tail light भी मिल जाएगी बाकी features इस bike में आपको same देखने को मिलेंगे जो की existing Duke 125 में मिलते हैं अगर हम Duke 125 के suspension की बात करेंगे front miss में आपको 43 mm के upside down fork suspension मिलेंगे and rear miss में आपको monoshock देखने को मिलेगा disc brake का size front miss में आपको 300 mm disc and rear miss में आपको 230 mm disc tire size भी spike में आपको same देखने को मिलेगा 110-70-17-inch and rear miss में आपको 150-60-17-inch अगर हम Duke 125 version 3.0 के engine and specification की बात करेंगे इस bike में आपको same engine and specification मिलने वाली है displacement इसमें आपको 124.7 cc का liquid cool engine मिलेगा and power इसमें आपको 14.5 hp की maximum power ये bike generate कर देगा and torque इसमें आपको 12 Nm of torque मिलेगा number of gears इसमें आपको 6-speed gear मिलेंगे seat height इस bike की 820 mm की है तो अगर आपकी minimum height 5 foot 7 inch है तब ही आप इस bike को easily ride कर पाएंगे and fuel tank इसमें आपको 13.5 liter का fuel tank मिलता है overall weight इस bike का 159 kg with fuel देखने को मिलेगा ये same specification आपको same European Duke 125 में भी offer करी जाती है बट जो missing है इस bike में वो है LED headlight and updated new digital meter console जो की बहुत ही जल्द update किया जाएगा upcoming Duke 125 में भी इस bike में आपको updated new features देखने को मिलेंगे and इसमें आपको aggressive headlight का design भी देखने को मिल जाएगा इस bike में आपको muscular fuel tank भी मिलेगा अगर हम इस bike के colors की बात करेंगे इसमें आपको latest 2021 colors and graphic देखने को मिलेंगे Duke 125 version 3.0 का launch आपको इंडिया में कब देखने को मिलेगा इस bike का launch आपको October 2021 में देखने को मिलेगा अगर इस bike के हम price की बात करेंगे Duke 125 का price आपको 1,71,000 जो की extra देने होंगे बट इस bike में आपको updated features देखने को मिलेंगे तो इस bike का launch आपको festival season में देखने को मिल जाएगा 2021 में तो फिलाल जो information मेरे पास थी मैंने आपसे discuss की still आपके को doubts या कोई भी question है आप मुझे Instagram पे DM करो मैं आपको जूर reply दूँगा तो आज के लिए बस इतना ही आज के review को हम इधर ही wind up करते हैं